Hello friends, welcome to Sadre vlog YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूं कार्गो के ऊपर। जो लोग सऊदी से इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश अपना सामान कार्गो करना चाहते हैं तो ये वीडियो उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि आप अपना सामान किस तरह से कार्गो कर सकते हैं और कार्गो करते हैं तो क्या रेट आपको लगता है और कितने दिन में आपका कार्गो पहुंचता है और कार्गो करने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। बहुत से आदमी ऐसे भी हैं कि कई बार कार्गो कर चुका है और मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा, फिर आप लोगों को वो अफसोस होगा कि हमें ऐसा करना चाहिए और इससे हमें फ़ायदा मिलता है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को पूरी डिटेल में बताने वाला हूं, तो आप लोग मेरे साथ लाइन पे बने रहिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं शिप के बारे में। अगर सऊदी अरबिया से इंडिया या पाकिस्तान, बांग्लादेश कहीं भी आप पहले कार्गो करते थे तो आपसे तीन रियाल पर किलो के हिसाब से चार्ज किया जाता था। बेशक सामान आप जितना चाहे उतना भेज सकते हैं, कम से कम 20 किलो सामान का टारगेट होता था। और अब के डेट में क्या है कि जो तीन रियाल किलो था वो सीधा हो गया है साढ़े सात रियाल, आठ रियाल किलो। कुछ ऑफिस ऐसे भी हैं कि जो कि साढ़े सात रियाल किलो लेता है, कुछ ऑफिस ऐसे भी हैं कि जो आठ रियाल किलो लेता है। अगर आप किसी ऑफिस में जाते हैं कार्गो करने के लिए तो वो आपसे आठ रियाल पर किलो के हिसाब से चार्ज लेगा। तीस रियाल इनका सर्विस चार्ज होता है और बीस रियाल इनका गत्ते का चार्ज होता है। अगर आप कोरियर करते हैं तो वो आपसे आठ रियाल किलो के हिसाब से सामान टोटल लेगा और जितना भी आप सामान भेजते हैं वो पार्सल कर देगा और आपको वो ये नहीं बताएगा कि ये सामान आपका फ़्लाइट से जा रहा है या शिप से जा रहा है जब तक आप नहीं पूछोगे, क्योंकि आपको उतना मालूम होता नहीं है। जो आदमी भेज चुका है उन्हें इन चीज़ों का मालूम होता है, जो लोग पहली बार भेज रहे हैं उन्हें इन चीज़ों का कोई मालूम नहीं होता है। वो कहते हैं सामान मुझे भेजना है, ये सामान है, कितने दिन में पहुंच जाएगा। अगर आठ रियाल किलो के हिसाब से आप सामान भेजते हैं तो आपको वो कहता है कि पैंतालीस दिन में आपका सामान घर तक डिलीवर हो जाएगा। अगर आप चाहें तो ऑफिस में जाकर के अपना सामान को पैक करवा सकते हैं, वहां से कार्गो कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप उसे घर बुलाना चाहती हो तो आप उसे फ़ोन कीजिए, वो आपके पास घर पे आएगा। वो आपको टाइम देगा दो दिन, चार दिन, पाँच दिन बाद का, ऐसे ही जैसे उसे टाइम मिलेगा वो आपके घर पे आएगा। आने के बाद वो पूरा अपना पैकिंग का और वज़न करने का पूरा व्यवस्था साथ में लाएगा, दो आदमी के साथ आएगा। वो सामान वज़न करके और उसको पैक करके आपको एक बिल काट करके दे देगा और वो सामान लेकर के चला जाएगा। घर से अगर आपका सामान पिक करता है तो उसका कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं होता। सऊदी में जितने भी कार्गो है सबका ऑलमोस्ट फ्री है, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लेता है घर से पिकअप करने का।
अगर आप फ़्लाइट से कार्गो करना चाहते हैं तो फ़्लाइट का रूल क्या होता है कि पहले फ़्लाइट का था दस रियाल किलो, अब हो गया है ये तेरह रियाल किलो। तेरह रियाल किलो अगर आप किसी भी ऑफिस में जा कर के आप कार्गो करते हैं तो वो आपसे तेरह रियाल किलो के हिसाब से सामान लेगा। कम से कम आपको बीस किलो सामान भेजना होगा। अगर आप दस किलो भी भेजते हैं तो आपसे बीस किलो का चार्ज लेगा। बीस रियाल उनका गत्ते का चार्ज होता है, तीस रियाल इनका सर्विस चार्ज होता है। टोटल आपसे पचास रियाल अलग लेगा तेरह रियाल किलो के अलावा। आपका सामान सोलह दिन का वो कमिटमेंट करेगा कि सोलह दिन में आपके घर पे सामान पहुंच जाएगा। तकरीबन आप ये मान के चलिए कि बीस से पच्चीस दिन इसमें भी लग जाता है। अभी के टाइम में जो माहौल चल रहा है, अगर आप किसी भी कोरियर से अपना सामान कार्गो करते हैं तो 45 दिन में सामान नहीं पहुंच पाता है, कम से कम दो महीने लग जाते हैं। दो महीने से पहले सामान आपका डिलीवर नहीं होगा। सबसे बड़ी ख़ास बात मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि अगर आप कार्गो करते हैं तो ख़ास करके आप इन बातों का ध्यान रखें कि कार्गो करने से पहले आप कार्गो वाले से ये ज़रूर पूछें कि आपके पास से मैं सामान कार्गो कर रहा हूँ, क्या आपके पास ऑनलाइन ट्रैकिंग सुविधा है या नहीं है। अगर वह कहता है कि मेरे पास ऑनलाइन ट्रैकिंग सुविधा नहीं है तो समझ लो वो आदमी ठीक नहीं है, वो थर्ड पार्टी है, आप उनके पास से कार्गो ना करें। क्योंकि बहुत सारे ऐसे कार्गो ऑफिस है कि जो आपसे कहेगा या बड़े-बड़े वो कार्ड पे या बोर्ड पे छपवा के रखते हैं कि कार्गो सुविधा हम घर से पिकअप भी देते हैं या ड्रॉप भी देते हैं, अच्छा फैसिलिटी है, आप हमारे यहाँ से कार्गो करें। अगर आप उसके पास से कार्गो करते हैं तो वो आपका सामान भेज देगा और आपको स्लिप भी दे देगा। ऑनलाइन ट्रैकिंग करने की वो फैसिलिटी आपको नहीं देगा। हालांकि ऑनलाइन होता है पर वो आपको इसलिए नहीं देगा क्योंकि वो एक थर्ड पार्टी है, वो किसी दूसरे के ज़रिए वो बिज़नेस करता है। वो आपको ट्रैकिंग करने के लिए ना तो ट्रैकिंग नंबर देगा, ना वो साइट बताएगा कि किस साइट से आप ट्रैक कर सकते हो। अगर ये चीज़ आपको देता है तो जाहिर सी बात है जो भी साइट होगा या जो जिस कंपनी से उन्होंने कार्गो किया होगा, अगली बार आप उसी कंपनी के पास जाओगे, हालांकि उसके पास आप नहीं जाओगे। तो इस वजह से वो ऑनलाइन ट्रैकिंग की सुविधा आपको नहीं बताएगा। जो अच्छी कंपनी होती है, सऊदी का सबसे नंबर वन कंपनी है गल्फ़ कंट्री का, वो है एबीसी कार्गो। एबीसी कार्गो एक ऐसा कार्गो है, आप सऊदी में हो या दुबई या कुवैत, ये कार्गो हर जगह। इस कार्गो से आपको सामान भेजने के लिए आप नेट पे सर्च कीजिए एबीसी कार्गो, इसका बहुत अच्छा एड है। मोबाइल पे, आईएमओ पे और टीवी पे हर जगह इनका एड चलता है।
और भी है ऐसे बीपीएल कार्गो, बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो रजिस्टर्ड कंपनी है, आप नेट पे सर्च मारिए, वो आपके घर पे आएगा और आपका वो सामान लेके जाएगा। अगर आप डायरेक्ट ऑफिस में जाते हैं तो वो आपसे रेट सही लगाएगा, आपसे तेरह रियाल चार्ज लेगा। अगर आप फ़ोन करके बुलाते हैं तो जो वो एजेंट होता है आपसे पंद्रह रियाल भी बोल सकता है, सोलह रियाल भी बोल सकता है। वो आदमी देख करके कोशिश करेगा आपसे पैसा निकलवाने का। मैं आप लोगों को सलाह दूं कि कोशिश करो जो आपके घर के आसपास या जिस सिटी में आप काम करते हैं उस सिटी में जो कार्गो ऑफिस है वहां जाके आप कांटेक्ट कीजिए। कार्गो करने से पहले इन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें कि उनसे पूछ लें कि ऑनलाइन ट्रैकिंग सुविधा है या नहीं है, हम खुद ट्रैक कर सकते हैं या नहीं, कि हमारा सामान कहाँ तक पहुँचा है। क्योंकि वो कहेगा कि ऑनलाइन ट्रैकिंग सिस्टम है, आपको जब भी जानकारी चाहिए आप मुझे फ़ोन कीजिए। अगर आप उसे फ़ोन करते हैं एक बार या दो बार तो वो आपका नाम लिख लेगा। जब आप फ़ोन करोगे तो वो ट्रैक नहीं करेगा, वो आपको कहेगा ठीक है मैं देख लिया हूँ, रास्ते में है, पहुँच जाएगा पहुँच जाएगा, वो क्लियर नहीं करेगा। अगर ट्रैकिंग हो तो आपको फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं, उनसे पूछने की ज़रूरत नहीं, आप खुद देख सकते हो आपका सामान कहाँ है और स्टेटस क्या चल रहा है। अगर वो आपको ट्रैकिंग सुविधा दे रहा है तो आप ये भी समझ लीजिए कि वो आपसे रेट भी जेन्युइन लेगा और रेट आपसे वो गलत नहीं लेगा। तो कार्गो करने से पहले आपको इन चीज़ों का खास करके ध्यान देना चाहिए। आज का ये वीडियो बस इतना ही था। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कार्गो के ऊपर पूरी डिटेल में बताया हूँ और मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ और जिस टॉपिक पे मैं बात करता हूँ मैं पूरी डिटेल में आप लोगों को बताता हूँ। ये नहीं कि मैं सामने ऊपर छिप्पी से बता दिया और जर्नी बताया। मैं किसी भी टॉपिक पे बात करता हूँ तो उस टॉपिक का नीचे से लेके ऊपर तक पूरी जानकारी लेता हूँ, उसके बाद ही वीडियो शूट करके वीडियो अपलोड करता हूँ और आप लोगों को इन्फॉर्म करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो मेरी इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। मुझसे अगर कांटेक्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।
गल्फ़ की हर एक जानकारी के लिए मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। दो वीडियो का लिंक दे दिया हूँ, आप इसे क्लिक करके देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।